तो यार दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पर। सबसे पहले दोस्तों, आप सभी का धन्यवाद करना चाहता हूँ जो भी इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, कमेंट करते हैं। तो डेफिनेटली मैं उन सबका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ और उनके लिए एक सैल्यूट देता हूँ कि हाँ, कि कुछ अच्छे लोग भी हैं जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करते हैं और उसको शेयर भी करते हैं। तो अगर आप ऐसा ही फ्यूचर में करते रहेंगे तो डेफिनेटली हमारा चैनल ग्रो करेगा और आप भी साथ में ग्रो होंगे। आज दोबारा से एक स्टॉक लेके आया हूँ, चौंतीस पैसे का स्टॉक है, तैंतीस पैसे या चौंतीस पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है। डेफिनेटली आपको अच्छी रिटर्न दे सकता है, आप इसको बाय करके चलिए। वीडियो अंत तक देखना, इसमें कुछ टेक्निकल चीज़ें होगी जो आपको एक्सप्लेन करूँगा कि आपको स्टॉक को कैसे बाय करना है। स्टॉक के टेक्निकल और प्रॉफिट एंड लॉस शेयर करने से पहले एक छोटा सा मेरी जो होल्डिंग है penny stocks में ही, उसमें मैंने कुछ होल्डिंग कम करी है, तो मैं आपको बतला देता हूँ कि मैंने कौन कौन से स्टॉक अभी बेचे हैं, तो आप भी उनको देख लो एक बार। तो ये जो होल्डिंग है देख सकते हो, ऐसे कुछ स्टॉक मेरे अभी पड़े हुए, अलका है, ठीक है, और मेरे पास सी सी एफ एल भी है। तो मैं आपको बता देता हूँ, इनमें से मैंने जो होल्डिंग कम करी है दो स्टॉक है, एक है जे पी इंफ्राटेक और के जी एल करके स्टॉक था, इन दोनों मैंने उसको होल्डिंग बेच दी। होल्डिंग बेचने का मकसद ये था कि क्या हुआ कि दोस्तों, जो मैंने आपको वीडियो बताया था उनमें से बहुत लोगों का कमेंट आया, सर ये कंपनी इंसॉल्वेंसी के कगार में है, तो इनको आप प्लीज़ रिकमेंड सजेस्ट मत कीजिए। तो जब मैंने भी थोड़ा न्यूज़ को रिसर्च किया, इंसॉल्वेंसी के कगार में कगार में थे और मैंने आपको, आप बोल सकते हो बाय मिस्टेक दे दिया, ठीक है। तो ये स्टॉक मैंने खुद बाय किए थे, मैंने बाय किए थे on the basis of chart. जो भी चीज़ें मैं स्टॉक आपको दिख रहे हैं ये सब चार्ट को देख के मैंने बाय करे हैं, ना मैंने कोई न्यूज़ रीड करी है। मैं सिंपली चार्ट को देखता हूँ और बाय करता हूँ, और आप देखोगे तो इनमें मुझे अच्छी खासी रिटर्न अभी आ रही है, ठीक है। ऑलमोस्ट महाकॉम में तो आपको पता ही है, जैकपॉट इसमें हमारा लग चुका है, वन एट्टी थ्री परसेंट के आसपास की इसमें रिटर्न अभी दिखा रहा है, ठीक है। बाकी देख सकते हो नाइसा कॉप के आसपास भी हमें सेवेंटी टू परसेंट की रिटर्न आ रही है। और इंडिया इन्फोटेक जो मैंने आपको परसों ही अपडेट किया सत्रह पैसे के आसपास, आज वो बाईस पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है, हमें तीस परसेंट की रिटर्न आ रही है इसमें। और बाकी अलका भी उन्नीस पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है, चाहो तो आप बाय कर सकते हो। सी सी एफ एल भी उनमें से एक है, सात परसेंट सात परसेंट आप है, आप भी चाहो उसको बाय कर सकते हो। और जे पी इंफ्राटेक और के जी एल को बोलूँगा कि आप इस दोनों को स्टॉक को अपने, अगर आपने बाय किया मेरे कहने पे तो एग्जिट कर लीजिए, बस एग्जिट कर लीजिए इनको, ठीक है। महाकॉप मेरे ख्याल से बाय भी किया होगा, इसमें हमने वन एक्स रिटर्न प्रॉफिट बुक कर लिया है, अभी टू हंड्रेड परसेंट अप है। और नाइसा कॉप सेवेंटी परसेंट दिखा रहा है, फोर्टी फोर की एवरेज कॉस्ट ही हमारी। ये सब स्टॉक जो आपको दिख रहे हैं ये मैंने एक वीडियो के माध्यम से आपको अपडेट किया था कि मैं इन स्टॉक को बाय कर रहा हूँ, डेफिनेटली आप भी बाय कर सकती हो। अगर आपको वीडियो थोड़ी समझ आते हैं, पसंद आते है, डेफिनेटली वीडियो में लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, ठीक है। अगर ये चीज़ें करते रहोगे डेफिनेटली आपके लिए वीडियोस बनाता रहूँगा। तो मैं आपको लेके चलता हूँ स्टॉक के नाम की तरफ, के नाम की तरफ। तो दोस्तों जो स्टॉक का नाम है वो है P M C Fincorp limited, right, PMC Fincorp limited है, आप इसको बाय कीजिए। ये भी तैंतीस पैसे चौंतीस पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है। डेफिनेटली ये आपको अच्छी रिटर्न दे सकता है फ्यूचर में। आप इसको बाय करके चलिए, डेफिनेटली आपको वन एक्स तो रिटर्न दे ही देगा और वन थाउजेंड एक्स और टू थाउजेंड एक्स भी देगा। अभी आपको चार्ट में बतलाऊंगा कि आपको ये टू दो हज़ार एक्स की रिटर्न कैसे दे सकता है और जो रिटर्न होगी वो नेक्स्ट दो या तीन साल में आएगी, ऐसे नहीं कि वो एक ही दिन में आ जाएगी। ठीक, इसको चार्ट में भी देखोगे इधर फाइव ईयर के चार्ट में तो एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। ठीक है, जैसे ये रेंज ब्रेकआउट होगी ये स्टॉक आपको अच्छी रिटर्न दे सकता है। चौंतीस पैसे तैंतीस पैसे का सब बाई कर लिए कर लीजिए। और एक और बात बोलूँगा कि ये स्टॉक अगर आपको कभी भी पच्चीस से छब्बीस पैसे मिलता है, पच्चीस पैसे जैकपॉट बता रहा हूँ, कभी भी आपको पच्चीस पैसे मिलता है, आंखें बंद करके बाय कर लेना, ये स्टॉक आपको काफ़ी अच्छी रिटर्न दे सकता है। ठीक है, अगर ये स्टॉक आपको पच्चीस पैसे में कभी भी मिलता है PMC Fincorp, आंखें बंद करके बाय कर लेना है, काफ़ी अच्छा स्टॉक होने वाला है। ठीक है, आ, ये स्टॉक को मैंने आपको बतलाने में थोड़ी लेट कर दिया है, मैंने भी शायद इसको अभी अभी तैंतीस चौंतीस पैसे के आसपास बाय किया है। पच्चीस देख सकते हो कि इसने ऑलमोस्ट तेईस पच्चीस पैसे के आसपास एक यहाँ बनाया है। देख सकते हो कि इसने एक लास्ट ईयर के आसपास एक तेईस पैसे के आसपास बेस बनाया है, तेईस और पच्चीस पैसे। तो इस बेस में ही मैं आपको बोल रहा हूँ बाय करने के लिए। अगर आपको पच्चीस पैसे का भी स्टॉक मिल जाता है तो डेफिनेटली आंखें बंद करके इसको बाय कर लेना, ये आपको अच्छी रिटर्न दे देगा। ठीक है, तो ये तो हो गई इसके चार्ट की बात। अब इसको मैं आपको ना ज़ीरोधा में तरीके चार्ट से समझाऊंगा कि इसको आपको क्यों बाय करना चाहिए, चार्ट पैटर्न क्या है, टारगेट क्या है, वो भी आपको अभी समझाऊंगा। तो तो यार देखो चार्ट की एक एनालिसिस कर लेते हैं। चार्ट आपको सिंपल दिख ही रहा है, एक अच्छा खासा एक डाउन टर्न दिखा है यहाँ पर, आठ सौ रुपये के लेवल से लगातार ये स्टॉक गिर रहा है। ठीक है, तो मतलब अगर ये स्टॉक जैसे भी कैसे अपना दो रुपये और एक रुपये पचास पैसे का रजिस्टेंस जो है इसका है, बहुत सालों का रजिस्टेंस है, अगर ये उसको ब्रीच कर देता है एक अच्छे टाइम फ्रेम में मंथली में, तो डेफिनेटली फिर ये हमको छत्तीस रुपये और सौ रुपये के लेवल पे दिखा सकता है। जो रजिस्टेंस देख रहे हो आप ये रहा, ये सौ रुपये के टारगेट भी मुझे दिख रहे हैं। अगर ये दो रुपये का एक रजिस्टेंस एरिया जो लास्ट पाँच सालों से सस्टेन है, अगर एक बार वो टूट जाता है, ब्रेक हो जाता है, तो डेफिनेटली स्टॉक सौ रुपये भी दिखा सकता है। इसका जो पड़ाव है सब खुला हुआ है, क्योंकि देखो जो गिरावट थी वो ऑलमोस्ट एक बड़ी गिरावट आई है। तो अगर ये एक बार इस एरिया को ब्रीच कर देता है तो डेफिनेटली ये बढ़ेगा भी उसी तरीके से, क्योंकि अगर आप पास में कुछ स्टॉक्स को देखोगे, जैसे मैं एग्जांपल के तौर पर आपको एग्जांपल दिखाता हूँ, आप उसको समझिए। यार दोस्तों देख सकते हो तानला सोल्यूशन का मैंने चार्ट खोला हुआ है और ये स्टॉक देख सकते हो चार सौ रुपये से गिरना स्टार्ट हुआ था, रुकने और ये रुका कहाँ पर, उन्नीस रुपये के आसपास जाके रुका। अब देखिए दोस्तों यहाँ हुआ क्या, ये एरिया इसका एक रजिस्टेंस एरिया बन चुका है। ठीक है, और ये स्टॉक देख सकते हो यहाँ पर ऑलमोस्ट लगातार पाँच या चार पाँच साल ऑलमोस्ट पच्चीस पैसे भी ये स्टॉक गया, पच्चीस पैसे के आसपास भी इसने ट्रेड किया और ऑलमोस्ट चार पाँच साल तक ये एक रुपये और एक रुपए के रेंज में ट्रेड कर रहा था लगातार इस स्टॉक tanla सोल्यूशन। ये स्टॉक का आप टेक्निकली भी समझिए कि ये स्टॉक बढ़ते कैसे है। तो जैसे ही इसने यहाँ पर इसको ब्रीच किया, उसका जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस था, हमें क्लियर रेजिस्टेंस दिख रहा है कि ये एक रेजिस्टेंस एरिया है छियासठ रुपये, ठीक है, ये जो रेजिस्टेंस एरिया जो है 84, और जैसे इसने 84 का रेजिस्टेंस एरिया ब्रीच किया, आप देख सकते हो यहाँ पर जैसे यहाँ पर इसने ब्रीच किया 84 का tanla सोल्यूशन ने, यहाँ पर जैसे इसने एक बार इसको टेस्ट किया, यहाँ रिजेक्शन आया और रिजेक्शन आते ही फिर जैसे तो थोड़ा नीचे आया ये, और नीचे आने का 44 का लो लगाया। उसके बाद फिर देखिए दोस्तों एक बड़ी बड़ी तीन चार कैंडलें बनी और उसने पूरा काम तमाम कर दिया। ये चार पांच जो कैंडलें जो बनी है, ये सिमिलर कैंडल देख सकते हो ये बनी है इधर, तो इसका ये एक रूप बोल सकते हो, क्योंकि गिरने का तरीका सेम था तो बढ़ने का तरीका भी सेम होगा, कोई अलग नहीं बोल सकते हो कि जो स्टॉक गिरा होगा यहाँ से तो किसी न्यूज़ के वजह से गिरा होगा। तो ये स्टॉक यहाँ पर जो बढ़ा है ये भी एक न्यूज़ के वजह से बढ़ा है, मतलब गिरने का तरीका सेम, बढ़ने का तरीका सेम। तो यही आपको देखना है उसमें स्टॉक में, ठीक है। जब वो एक रुपये या दो रुपये का अपना प्राइस ब्रीच कर ले तो गिरने का तरीका तो देख सकते हो स्टॉक में बिल्कुल सेम था, मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, देख सकते हो आपके सामने इस स्टॉक का गिरने का तरीका देखिए, ठीक है, एक रेंज में भी ट्रेड कर रहा है। और अब जब ये स्टॉक एक ब्रीच करेगा इस लेवल को, जो मैंने बताया दो रुपए का लेवल जब ये क्रॉस करेगा उसके बाद तो हमारा टारगेट निकल के आता है पचास रुपए का। तो जैसे पचास रुपए का आपसे एक रजिस्ट्रेशन लेगा तो इसका जो बढ़ने का तरीका होगा, जब ये पचास रुपये क्रॉस कर देगा स्टॉक तो इसके बढ़ने का तरीका भी सेम होगा जैसे हमारे tanla सोल्यूशन की तरह था। देख सकते हो गिरने का तरीका फिर एक रेंज में गया स्टॉक, ये भी मतलब इसको टाइम लग सकता है। जैसे इसको देख सकते हो tanla सोल्यूशन को ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सात से दस साल लगा है तब जाके पाँच सौ रुपये आज प्राइस ट्रेड कर रहा है। तो ये भी देखिए इसको भी टाइम लग सकता है। अभी ये लगातार पाँच साल से एक रेंज में ट्रेड कर रहा है, डेफिनेटली यहाँ पर तीन चार साल और टाइम बिताएगा, तीस रुपये भी जा सकता है, वहाँ से नीचे भी आएगा। उसके बाद जब ये ब्रेकआउट देगा अपना पचास साठ रुपए के ऊपर तो डेफिनेटली ये भी बिल्कुल वैसे ही बढ़ेगा जैसे tanla सोल्यूशन बढ़ा है। देख सकते हो बिल्कुल चार्ट पैटर्न सेम ही लग रहा है, ठीक है, क्योंकि गिरने का तरीका, ठीक है, फिर फिर थोड़ा बीच में इसने कंसोलिडेशन किया है लगातार, आप बोल सकते हो कि बहुत सालों तक, और दस साल पाँच साल का आप कंसोलिडेशन बोल सकते हो इसका भी सेम tanla सोल्यूशन की तरह ही। और जब ये ब्रेकआउट करेगा तो उसका बढ़ने का तरीका भी सेम होना चाहिए जैसे गिरा है, ठीक है। दोनों सिमिलर चार्ट पैटर्न है, आशा करता हूँ आपको समझ आ रहा होगा, ठीक। अब अब आगे लेके चलता हूँ। जैसे इस स्टॉक में हमारे जो टारगेट निकल के आते हैं चौंतीस तैंतीस पैसे में बाय करो, पच्चीस पैसे में मिलता है, जैकपॉट है, वन एक्स रिटर्न आए, प्रॉफिट बुक करो, ठीक है। बाकी प्रॉफिट आप रहने दो, टारगेट रहेगा उसके लिए। जो नेक्स्ट टारगेट निकल के आते हैं वो है दस रुपये, फिर बीस रुपये, फिर पचास रुपये, और जो फाइनल टारगेट रहेगा वो है भाई ये रहा, जो है छः सौ रुपये, ठीक है। मेरा इसका फाइनल टारगेट छः सौ रुपये है। इस स्टॉक का मेरा फाइनल टारगेट छः सौ रुपये है। चार्ट आपको दिखा दिया, tanla सोल्यूशन बिल्कुल सेम चार्ट बन रहा है पैटर्न, और मेरे हिसाब से छः सौ रुपये इसका भी आ सकता है।
देख लेते हैं प्रॉफिट एंड लॉस, इसके फंडामेंटल एनालिसिस की ये स्टॉक हमें क्यों पसंद आता है। इसका ऑल टाइम हाई और लो देखोगे तो पचपन पचास पैसे के आस के पास का हाई है और सोलह पैसे के आसपास का लो है, ठीक है। तो डेफिनेटली इसको आप तैंतीस पैसे चौंतीस पैसे में बाई कर लीजिए। और अगर आपको पच्चीस पैसे में कभी भी मिलता है तो जैकपॉट स्टॉक होगा ये। इसके और क्या क्या इसके प्रॉज है, क्या कॉन्स है, तो देखो दोस्तों प्रॉज इसके ये है कि कंपनी ने हाल फिलहाल में डेट रिड्यूस किया है। एक अच्छी बात है कंपनी डेट रिड्यूस कर रही है और कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, ठीक है। कंपनी एक, एक ऐसी कंपनी है जो डेट फ्री है, चौंतीस पैसे का स्टॉक है और जो ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है, ठीक है। तो एक अच्छी बात है कंपनी के लिए कि कंपनी डेट फ्री कंपनी है और अपना जो उसका डेट है उसको भी रिड्यूस करने में लगी है। और दोस्तों आगे लेके चलता हूँ, अगर इसके पीयर्स में देखोगे तो दोस्तों पीयर्स में फाइनेंस कंपनी जैसे पता है आपको फाइनेंस और इन्वेस्टमेंट में आती है ये, तो एक अच्छी कैटेगरी की ये स्टॉक है, मतलब कैटेगरी का स्टॉक है। और कंपनी में कभी भी कुछ अच्छी खबर आती है कि ये कंपनियाँ कोई बड़ी कंपनी इसको ओवरटेक करती है, ऐसी कुछ न्यूज़ मार्केट में आती है, जैसे आपको याद होगा रुचि सोया, ठीक है, दो रुपये तीन रुपये के आसपास या एक रुपये के आसपास स्टॉक था। और जैसे ही एक खबर आई कि इसको हमारा पतंजलि बाबा, मतलब हमारे बाबा रामदेव जी इसको बाय करने वाले, ओवरटेक करने वाले, स्टॉक में एक अच्छी खासी उछाल आ गई और देख सकते हो स्टॉक अभी पाँच सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो इसी वजह से कह रहा हूँ कि ये स्टॉक भी शायद कोई ऐसी कुछ न्यूज़ आ सकती है कि बजाज फिनसर्व या बजाज फाइनेंस उनमें से कोई एक कंपनी कोई इसको टेक ओवर कर ले। अगर ऐसी खबर मार्केट में आउट होती है तो डेफिनेटली ये स्टॉक रॉकेट हो सकता है। बाकी प्राइस के हिसाब से मुझे अच्छा लगता है, इसकी बुक्स के हिसाब से अच्छा लग ही रहा है स्टॉक। अभी बुक्स भी दिखा दूंगा आपको, वो भी देख लेना। तो आगे लेके चलता हूँ आपको। इसके क्वार्टरली रिजल्ट आप देखो पहले, इसका जब नेट प्रॉफिट है तो देख सकते हो दोस्तों लास्ट कुछ क्वार्टर्स में, कुछ क्वार्टर क्या लगातार कुछ क्वार्टर, डेफिनेटली इस स्टॉक को मैं में रखो, प्रॉफिटेबल कंपनी देख सकती हो, ठीक है, लगातार प्रॉफिट में कंपनी। कुछ क्वार्टर से देखो यहाँ, यहाँ बस इस क्वार्टर में इसका लॉस था, उसके लॉस के बाद इस कंपनी प्रॉफिट में आई है। तो डेफिनेटली एक अच्छा ये स्टॉक बन सकता है फ्यूचर में, जैसे इसके प्रॉफिट में इंक्रीमेंट आता है क्या कुछ कुछ खबर स्टॉक के में आती है, डेफिनेटली स्टॉक रॉकेट हो सकता है। तो इसको अपने रडार में रखो, डेफिनेटली आपको बाय करना चाहिए। चौंतीस पैसे है, हज़ार दो हज़ार रुपये भी लगा दोगे तो टेंशन नहीं है, इस स्टॉक आपको अच्छी रिटर्न दे सकता है। और तरीका आपको पता है प्रॉफिट बुकिंग का, जैसे आपको हंड्रेड परसेंट की रिटर्न आए, हंड्रेड परसेंट की रिटर्न आपको बुक में शो करे, आप अपना प्रॉफिट को मार्केट में रहने दो, बाकी आपकी जो इन्वेस्टमेंट कैपिटल है उसको आप विड्रॉ कर लो, मतलब प्रॉफिट वहाँ बुकिंग कर लो, बाकी आपकी जो प्रॉफिट रहेगा उसको आप वेट करो। जो टारगेट मैं आपको बता रहा हूँ एटलीस्ट दस रुपये का तो टारगेट फर्स्ट है, इसके बाद बीस रुपये का टारगेट भी है, फिर तीस रुपये का टारगेट भी निकल के आते हैं। नीचे लेके चलता हूँ, नीचे और देख लेते हैं क्या है इसके। ये आप देखते हो ये ईयरली प्रॉफिट है, तो ईयरली प्रॉफिट में अगर नेट प्रॉफिट देखोगे तो इस साल लगातार तीन सालों से इसको डेढ़ डेढ़ करोड़ का आसपास का प्रॉफिट हो रहा है। तो एक अच्छी बात है कि कंपनी एक बुक्स में कुछ ना कुछ प्रॉफिट शो कर रही है। इसका मतलब है कि कभी भी अगर कुछ स्टोरी आती है, न्यूज़ आती है, प्राइस रॉकेट हो जाएगा, रॉकेट हो जाएगा तो आपको मौका नहीं मिलेगा इसको बाय करने का। इसलिए अभी अभी मौका है, तैंतीस पैसे में बाय कर लो। अगर आप, अगर पच्चीस पैसे कभी आपको मिल गया, पच्चीस से छब्बीस पैसे अगर आपको कभी मिलता है, छब्बीस पैसे, तो भाई ये स्टॉक रॉकेट हो जाएगा, जैकपॉट स्टॉक होगा मेरे हिसाब से, ठीक है।
ट्वेंटी परसेंट के आसपास सिर्फ शेयर होल्डिंग पैटर्न है, मतलब प्रमोटर्स की होल्डिंग बहुत कम है, पब्लिक इसमें ज़्यादा है। तो एक ये इसका एक बैड फैक्टर बोल सकते हो कि इसके जो शेयर होल्डिंग पैटर्न इतना खास नहीं, लेकिन हाँ बीस परसेंट भी चलो ठीक ठाक है, इतना खास नहीं। लेकिन हमें क्या है, हमें हमें क्या करना होता है, हमें सिंपल है कि हमें मूव्स को पकड़ना होता है। तो हमने इसको चौंतीस पैसे तीस पैसे में हम इसको बाय करेंगे और जैसे मूव्स आएगी साठ सत्तर पैसे होगा, हम हंड्रेड परसेंट रिटर्न में प्रॉफिट बुक कर लेंगे। और जैसे कुछ न्यूज़ आती है उसके बाद उसके बाद हम इसको वेट करेंगे हमारे टारगेट की जो मैंने आपको बतलाया। तो ओवरऑल स्टोरी दोस्तों ये है, देखो कंपनी अच्छी है मेरे हिसाब से, ठीक है, अच्छा बिजनेस भी इसका अच्छा है, इसके प्रॉफिट भी कंपनी लगातार शो कर रही है, प्राइस भी बहुत अच्छा है, ठीक है, डेट फ्री कंपनी है, ठीक है, और चार्ट के हिसाब से ये स्टॉक अच्छा मुझे लग रहा है। बाकी आप अपनी रिसर्च भी ऐड कर लेना और अपने हिसाब से आप देख लेना कि आपको बाय करना चाहिए नहीं करना चाहिए। मेरे हिसाब से मुझे तो लगता है इसको बाय करना करके चलना चाहिए, मैं इसको करूँगा, आप करो ना करो।
थोड़ा भी वीडियो पसंद आए डेफिनेटली लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो।
बाय।